आप सभी को गुड मॉर्निंग। मैं पॉलिटिकल साइंस का राष्ट्रपति टॉपिक ख़त्म करने के बाद आज से हिस्ट्री की शुरुआत कर रहा हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट ने ये मांग किया कि सर हिस्ट्री शुरू कीजिए, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन हिस्ट्री से आते हैं। तो मैंने आज हिस्ट्री पे वीडियो बनाने का निश्चय किया। आज आज हिस्ट्री का जो फर्स्ट चैप्टर होता है, थोड़ा सा भारतीय इतिहास और भारतीय इतिहास के स्रोत, वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो आप लोग दो तीन बातें को जान लीजिए। कुछ स्टूडेंट का प्रॉब्लम क्या है कि वो सिलेबस नहीं जान रहे हैं कि सिलेबस क्या है। देखिए, आजकल पढ़ना सब जान रहे हैं, लेकिन क्या पढ़ना है ये बहुत कम ही लोग जान रहे हैं। इसलिए आप लोग क्या पढ़ना है पहले वो डिसाइड कीजिए और उतना ही पढ़िए जितना आपके सिलेबस में हो, ताकि एग्जाम में जो सिलेबस आ रहा है उसमें आप सारे क्वेश्चन सही कर सकें। मेरे पढ़ाने का सबसे बड़ा व्यू क्या है कि मैं उतना ही आपको पढ़ाऊं जितना आपको एग्जाम में आ जाए, आप लोग आंसर बना के चले आए। जब मैं इतना पढ़ा दूं और एक भी नहीं आए, आंसर ना आए, तो फिर भी इस पढ़ाई का कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए आप लोग सभी इस बात पे गौर कीजिए, एक सिलेबस बनाइए, एक सार बनाइए कि हमको ये पढ़ना है। उसी में मैं आज शुरू कर रहा हूं आप भारतीय इतिहास। सबसे पहली बात, इतिहास, हिस्ट्री। हिस्ट्री जो है वो ग्रीक भाषा के शब्द हिस्टोरिया से आई है, जिसका अर्थ होता है बुनना, या उसका एक अर्थ होता है कि अन्वेषण से प्राप्त ज्ञान, यानी अन्वेषण यानी जो हम लोग खोज करते हैं उससे प्राप्त कोई ज्ञान, उसे हम लोग क्या कहते हैं, हिस्ट्री। इतिहास के तो बहुत सारे परिभाषा है, बीती हुई घटनाओं के अध्ययन को भी इतिहास कहते हैं। लेकिन एक ब्रिटेन के इतिहासकार हैं जिनका नाम है E H Carr. E H Carr ने अपनी पुस्तक व्हाट इज हिस्ट्री में इतिहास की बहुत अच्छी परिभाषा दी है। उन्होंने कहा है कि अति इतिहास अतीत और वर्तमान के बीच एक संवाद है। फिर से, इतिहास अतीत और वर्तमान के बीच एक संवाद है, बिल्कुल सही बात उन्होंने कहा। लेकिन अगर बात किया जाए इतिहास के पिता की, तो इतिहास का पिता हेरोडोटस को कहा जाता है, जिसका संस्कृत नाम हरिदत्त भी मिलता है। जी, हेरोडोटस को इतिहास का पिता कहा जाता है, जिसका संस्कृत नाम हरिदत्त मिलता है। लेकिन अगर प्रश्न ये आपसे पूछा जाए कि किस रोमन दार्शनिक ने हेरोडोटस को इतिहास का पिता कहा था, तो उसका आंसर होगा कि रोमन दार्शनिक सिसरो। सिसरो ने, रो एक दार्शनिक थे रोमन दार्शनिक सिसरो, उन्होंने हेरोडोटस को इतिहास का पिता कहा है। हेरोडोटस की एक बुक है जिसका नाम है हिस्टोरिका। ये प्रश्न आता है, हेरोडोटस की पुस्तक का नाम क्या है? हिस्टोरिका। फादर ऑफ हिस्ट्री के कहा जाता है हेरोडोटस। तो ये तो इतिहास की एक मूल बात थी, लेकिन अगर इतिहास को बांटने के लिए कहा जाए तो मुख्य रूप से हम लोग इतिहास को तीन मुख्य भागों में बांटते हैं। अभी अगर वर्तमान की बात की जाए तो इतिहास को मुख्य रूप से कौन तीन भागों में बांटा गया है? पहला है प्राग ऐतिहासिक काल, जिसे बोला जाता है प्री हिस्टोरिक पीरियड। दूसरा आद ऐतिहासिक काल, प्रोटो हिस्ट्री पीरियड। तीसरा ऐतिहासिक काल, हिस्टोरिकल पीरियड। कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है, ये पूछा जाता है सिंधु घाटी सभ्यता तथा वैदिक सभ्यता किस सभ्यता का प्रतिनिधित्व करती है। तो ये सब क्वेश्चन जब आपको समझ में आएगा जब आपके पास एक कॉन्सेप्ट होगा। सिर्फ रट्टा मार लीजिएगा तो वो उससे आप प्रश्न सॉल्व नहीं कर सकते हैं। रट्टा से आप ठीक है ऑब्जेक्टिव बना देंगे, लेकिन आजकल का क्वेश्चन का पैटर्न हो रहा है निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है या कौन सा कथन सही है, तो वो जब सही होगा जब उसे एक अच्छे से आप टॉपिक या अच्छे बुक से, अच्छे नोट से आप उसे पढ़िएगा। तो, तो बात करते हैं हम लोग प्रागैतिहासिक काल, pre history period. Pre history period क्या था? तो वैसे, वैसा ऐतिहासिक काल जिसमें व्यक्ति को, आदि मानव को लिपि और अक्षर का ज्ञान नहीं था, साथ ही साथ उसके कोई लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है। हम लोगों ने तो उसका पता कैसे लगाया? तो जो औजार मिले हैं पत्थर के, हड्डियों के, गुफाओं में जो चित्र हैं, उसके माध्यम से हमने उस इतिहास का पता लगाया, जिसे हम लोग प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। पाषाण काल प्रागैतिस-, प्रागैतिहासिक काल का ही प्रतिनिधित्व करता है। प्री हिस्ट्री, इंग्लिश में इसे बोला जाता है प्री हिस्ट्री। अब बात करते हैं हम लोग प्रोटो हिस्ट्री, आद ऐतिहासिक काल। आद ऐतिहासिक काल में लिपि एवं अक्षर का ज्ञान था, लेकिन आज तक इसे पढ़ा नहीं जा सका है। सिंधु घाटी सभ्यता तथा वैदिक सभ्यता इसका प्रतिनिधित्व करता है और इससे बहुत क्वेश्चन एग्जाम में आए हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक काल सभ्यता किस काल का प्रतिनिधित्व करता है। तो आद ऐतिहासिक काल, प्रोटो हिस्ट्री पीरियड, यानी जिसमें हमें लिपि और अक्षर का ज्ञान था लेकिन आज तक इसे पढ़ा नहीं जा सका। जैसे सिंधु घाटी सभ्यता में पूछा जाता है सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कैसी थी, तो भाव चित्रात्मक, जिसे आज तक पढ़ा नहीं जा सका है। तो ये बात हम लोग आद ऐतिहासिक काल में अभी जान रहे हैं। अब बात करते हैं ऐतिहासिक काल, हिस्टोरिकल पीरियड, यानी जिसका लिखित सामग्री भी उपलब्ध है और जिसे पढ़ा भी जा सका है। अमूमन छठी शताब्दी ईसा पूर्व से, ईसा पूर्व इतिहास में भी मैं इस पे भी चर्चा करूंगा, ईसा पूर्व और ईस्वी, बीसी और एडी, तो अभी मैं उस पर भी चर्चा करूंगा। लेकिन बात करते हैं छठी शताब्दी ईसा पूर्व से प्रारंभ से अभी तक का जो इतिहास माना जाता है उसे ऐतिहासिक काल, हिस्टोरिकल पीरियड में रखा जा सकता है। मुख्य रूप से हम ये भी कह सकते हैं कि महाजनपद काल से अब तक का जो काल है वो हिस्टोरिकल पीरियड का माना जाता है। सोलह महाजनपद से हम जो पढ़ेंगे तो आपका ये इतिहास का मुख्य ये तीन पार्ट हुए हैं, इसे भी फिर बांटा गया, इसे भी बांटेंगे, ये भी पढ़ेंगे उसमें। अब बात करते हैं थोड़ा सा समय की।
आपको तो पता है कि भारतीय जो कैलेंडर है वो शक संवत पे आधारित है। मुस्लिम सम, समुदाय का भी एक कैलेंडर होता है जिसे हिजरी संवत करते हैं। अकबर ने भी एक इलाही संवत चलाया था, लेकिन भारत सरकार ने क्या किया कि शक संवत को अपना संवत मानकर 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपना एक राष्ट्रीय कैलेंडर बनाया। तो बात करते हैं समय की। समय में दो चीज होता है, एक होता है बीसी और एक होता है एडी। इसका फुल फॉर्म होता है बिफोर क्राइस्ट, इसका फुल फॉर्म होता है आफ्टर डोमिनी। अब इस बात को थोड़ा समझते हैं। तो ईसा मसीह के जन्म के पहले की जो घटना है वो बीसी कहलाती है, बिफोर क्राइस्ट, यानी इसको हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, ईसा पूर्व। और ईसा मसीह के जन्म के बाद की जो घटना है उसे बोलते हैं एडी, जिसका फुल फॉर्म होता है आफ्टर डोमिनी, जिसे हम लोग हिंदी में बोलते हैं ईस्वी। इसी में संवत की बात करते हैं तो एक जो विक्रम संवत, विक्रम संवत अंठावन बीसी में विक्रम संवत विक्रमादित्य द्वारा चलाया गया था, जब उन्होंने उज्जैन में शकों पर विजय प्राप्त की थी। मैं चैप्टर में फिर इसका विशेष जिक्र करूंगा। जब उज्जैन में उन्होंने शकों पर विजय प्राप्त की तब इस उपलक्ष्य में उन्होंने अंठावन बीसी में विक्रम संवत की शुरुआत की। कैलेंडर चैप्टर में रीजनिंग का कैलेंडर चैप्टर है, उसमें भी आपने कैलेंडर का आविष्कार जूलियस, ये जूलियन कैलेंडर भी पढ़ा जाता है। तो जूलियन कैलेंडर का आविष्कार जो हुआ वो 48 बीसी में हुआ, जिसके अनुसार जो अंग्रेजी का महीना होता है जनवरी फरवरी दिसंबर तक होता है, और जो दो महीना होता है, बराबर प्रश्न ये पूछा जाता है कि अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार कौन से दो महीने का नाम रोमन देवता पर रखे गए हैं, तो जुलाई और अगस्त। जुलाई है जो जूलियस सीजर के नाम पर और अगस्त है जो अगस्टस के नाम पर। ये प्रश्न आते हैं कैलेंडर से। तो ये अब बात करते हैं शक संवत। शक संवत का जन्मदाता 78 ईस्वी में कनिष्क को माना जाता है, यानी शक संवत के जन्मदाता कनिष्क थे। आज इसी कैलेंडर को ग्रेगोरियन कैलेंडर के साथ मिलाकर भारत सरकार ने 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपना एक राष्ट्रीय कैलेंडर बनाया। उसके बाद बात करते हैं 622 ईस्वी में, 622 ईस्वी में हिजरी संवत की शुरुआत हुई। हिजरी संवत जिसे शुरुआत करने का श्रेय हजरत मोहम्मद साहब को जाता है, यानी जब मक्का से मदीना तक वे गए तब इस घटना को उन्होंने हिजरी संवत के रूप में सूचित किया और मक्का जाने की घटना को इस्लाम धर्म में हिजरत कहा गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मक्का जाने की घटना को इस्लाम धर्म में हिजरत कहा जाता है। तो इस तरह हम लोग समय का निर्धारण करते हैं। एक आध दो और संवत आता है, जैसे इलाही संवत पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में अकबर ने इलाही संवत की शुरुआत की। साथ ही साथ एक और संवत आता है राज शक। राज शक सोलह सौ तिहत्तर ईस्वी में जब शिवाजी ने अपना राजरोहण करवाया तब उन्होंने इस संवत की शुरुआत की, राज शक। यानी ये संवत से इतने सारे क्वेश्चन आते हैं।
अब हम बात करते हैं भारतीय इतिहास के स्रोत की, कि आखिर भारतीय इतिहास को हम कैसे जान सकते हैं, किन किन माध्यमों से हम भारतीय इतिहास का अध्ययन करते हैं। मैं चाहता हूं शुरू करने से पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। तो भारतीय इतिहास के अध्ययन के निम्नलिखित स्रोत हैं। जैसा कि आप बोर्ड पे देख ही रहे हैं कि हम स्रोत को सबसे पहले दो भागों में बांटते हैं, एक तो पुरातात्विक स्रोत और एक दूसरा साहित्यिक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत में भी आप देख सकते हैं जैसा कि कि अभिलेख, स्मारक भवन, सिक्के, मूर्तियां, चित्रकला, ये सब से हम इतिहास का पता लगाते हैं। जैसे आप लोग बात करते हैं अभिलेख, भारतवर्ष का सर्वप्रथम अभिलेख हाथी गुम्फा अभिलेख में मिलता है। मेरा आपसे प्रश्न है, आप जवाब कमेंट के नीचे दिखेगा, हाथी गुम्फा अभिलेख का संबंध किस शासक से है? आपका प्रश्न है, हाथी गुम्फा अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो यहाँ पर हाथी गुम्फा अभिलेख में ही सर्वप्रथम भारतवर्ष का उल्लेख मिलता है। साथ ही साथ अगर हम स्रोत, अगर साहित्यिक स्रोत की बात करें तो पाणिनि के अष्टाध्यायी में भी भारतवर्ष का उल्लेख पहली बार मिलता है। और भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक में भी कहा गया है भारत राज्यों का संघ है। तो बात करते हैं अभिलेख की। अभिलेख का अध्ययन एपिग्राफी कहलाता है। हम इसी अभिलेख में सभी अभिलेख का अध्ययन करेंगे, हाथी गुम्फा अभिलेख और भी जो जितने भी अभिलेख हमारे पास हैं, इलाहाबाद का अभिलेख, तो ये सब अभिलेख का अध्ययन क्या कहलाता है, एपिग्राफी कहलाता है। तो सारे चीज़ों का अध्ययन करेंगे जिसके माध्यम से हम पुरातात्विक स्रोत के माध्यम से हम भारतीय इतिहास को जानेंगे। स्मारक भवन, कौन सा भवन किसने बनवाया, ये बात करेंगे। सिक्के, सिक्के में बहुत सारे प्रश्न होता है। सर्वप्रथम शीशे का सिक्का किसने चलाया, शुद्ध सोने का सिक्का किसने चलाया, ठीक है, आपका चमड़े का सिक्का किसने चलाया, तो ये सब सारे बात। सिक्के का अध्ययन क्या कहलाता है, न्यूमिस्मेटिक्स। तो ये सब बात सिक्के, मूर्तियां, चित्रकला, आपको तो इन सभी माध्यम से हम पुरातात्विक स्रोत का अध्ययन करेंगे। अगर आप लोग जान लीजिए कि कैसे पढ़ा जाए, एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो फिर आपका इतिहास में प्रश्न गलत नहीं होगा। और बिहार के बिहार के जितने भी एग्जाम होते हैं उसमें इतिहास से प्रश्न बहुत ज़्यादा होते हैं, इसलिए आप लोग ध्यान से पढ़िए। अब बात करते हैं साहित्यिक स्रोत। साहित्यिक स्रोत को भी हम दो भागों में बांटते हैं, एक तो भारतीय साहित्य और एक विदेशी साहित्य। विदेशी विदेशी साहित्य उन लोगों का जो भी विदेशी यात्री आए उन्होंने अपना यात्रा वृत्तांत लिखा। जैसे आपका ह्वेनसांग, ह्वेनसांग जब भारत आए थे तो उन्होंने अपने यात्रा वृत्तांत सी यू की लिखा है, सी यू की। और ह्वेनसांग को ही यात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है। ठीक है, हर्षवर्धन के समय में वो आए थे, तो वो चीनी यात्री थे। तो जितने भी यात्री आए, यूनान के यात्री, चीनी यात्री, अरबी यात्री, तो उन्होंने भारत के बारे में लिखा, उस समय भी हम अपने इतिहास का पता चलता है।
सबसे पहले बात करते हैं भारतीय साहित्य की। तो भारतीय साहित्य को हम तीन भागों में बांटते हैं, धार्मिक साहित्य, धर्मनिरपेक्ष साहित्य, संगम साहित्य। धार्मिक साहित्य की अगर बात किया जाए तो धार्मिक साहित्य में भी तीन भाग हैं, ब्राह्मण साहित्य, बौद्ध साहित्य, जैन साहित्य। जैसा कि बौद्ध धर्म और जैन धर्म भारत में ही उत्पत्ति इसकी मानी जाती है, तो वो साहित्य से भी हमारे इतिहास का पता चलता है। अगर बात करें ब्राह्मण साहित्य की तो वेद, उपनिषद, महाकाव्य, पुराण, स्मृति। आपको तो पता ही है वेद का अर्थ क्या होता है, ज्ञान। और वेद कितने हैं? चार हैं। उपनिषद, उपनिषद की संख्या कितनी है आप कमेंट बॉक्स में बताइए। महाकाव्य, महाकाव्य में मुख्य रूप से रामायण और महाभारत अभी दूरदर्शन पर चल भी रहा है, घर घर में रामायण और महाभारत सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला भी एक ये धारावाहिक हो गया रामायण, जो हम रामायण के बारे में बताया। अब और हमारी इस लॉकडाउन में तो हमारी दिनचर्या का एक अंग बन गया था, सुबह उठो तो रामायण, रात सो तो रामायण। तो अब महाकाव्य, पुराण, स्मृति, तो ये सब जितने भी आपका ये धार्मिक ब्राह्मण ग्रंथ है उनसे भी हमारे इतिहास का पता चलता है। बौद्ध साहित्य में, बौद्ध साहित्य में त्रिपिटक, आपको तो पता है त्रिपिटक तीन होते हैं, सूत पिटक, विनय पिटक, अभी दम पिटक। तो त्रिपिटक के माध्यम से बुद्ध चरित्र जो अश्वघोष ने लिखा है, मिलिंद पन्नो, दिव्या बदान, इनसे भी इतिहास का पता चलता है। अगर जैन साहित्य की बात करें, सॉरी, अगर जैन साहित्य की बात करें तो जैन साहित्य में प्रमुख रूप से कल्पसूत्र, भगवती सूत्र, परिशिष्ट वर्मन से भी पता चलता है। अब यहाँ पे आ रहा है धर्मनिरपेक्ष साहित्य। धर्मनिरपेक्ष साहित्य किसे कहते हैं? धर्मनिरपेक्ष साहित्य क्या है? तो धर्मनिरपेक्ष साहित्य के में मुख्य रूप से किसी एक विशेष साम्राज्य, एक विशेष वंश या एक विशेष राजा के बारे में पता चलता है। जैसे हम बात करते हैं अर्थशास्त्र की, जो मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी मिलती है, कौटिल्य ने लिखा है, जिन्हें चंद्रगुप्त भी कहते, सॉरी, जिन्हें हम कौटिल्य को चाणक्य भी कहते हैं, विष्णुगुप्त भी कहते हैं। तो अर्थशास्त्र, राजतरंगिणी कल्हण ने लिखा है, जिससे कश्मीर के इतिहास का पता चलता है। अष्टाध्यायी पाणिनि के द्वारा लिखा हुआ है, मुद्रा राक्षस विशाख दत्त। तो ये सब सारी किताबों से क्या है कि हमें इतिहास का पता चलता है, प्रमुख वंश का पता चलता है। मुद्रा राक्षस को भारतीय इतिहास का प्रथम उपन्यास, जासूसी उपन्यास माना जाता है। ये प्रश्न आता है बराबर एग्जाम में, चार ऑप्शन दे देगा, पूछेगा निम्न में किस साहित्य को भारतीय जासूस जासूसी का पहला उपन्यास माना जाता है, तो मुद्रा राक्षस, मेघदूत, अभिज्ञान शकुंतलम, ये सब कालिदास के द्वारा लिखा गया है। तो ये सब साहित्य को धर्मनिरपेक्ष साहित्य कहते हैं, जो किसी वंश, एक विशेष वंश, ठीक है, या एक विशेष राजा के बारे में बताते हैं। संगम साहित्य, दक्षिण भारत में जो संगम साहित्य लिखे गए, तिरुकुरल, जीवक चिंतामणि, इनसे भी हमारे इतिहास का पता चलता है। अब बात करते हैं विदेशी साहित्य में। विदेशी साहित्य को हम मुख्य रूप से तीन भागों में बांटते हैं। जो सबसे पहले प्राचीन काल में यूनान एवं रोम के लेखक आए थे, सिकंदर के साथ भी कुछ आए थे, मेगास्थनीज, टॉलमी, हेरोडोटस, नि, नि, नियार्कस। मेगास्थनीज जिन्होंने इंडिका लिखा है, उनसे तो भारतीय इतिहास के बारे में बहुत सारी जानकारी मिलती है।
टॉलमी, हेरोडोटस और नियार्कस, ये यूनान एवं रोम के लेखक थे जो भारत के बारे में अब बहुत सारी बातों का वर्णन किया है। चीनी लेखक फाहियान, ह्वेनसांग, इत्सिंग, ये सब सभी बौद्ध धर्म के अध्ययन के लिए भारत आए थे। यहाँ इन्होंने रहा, यहाँ नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में लिखा, बौद्ध धर्म के बारे में लिखा। ये सारे चीनी लेखक थे। अरबी लेखक अल मसूदी, इब्न बतूता, सुलेमान, जो भी अरबी लेखक आए भारतीयों के बारे में लिखे, यहाँ के मौसम के बारे में लिखे, यहाँ की व्यवस्था कैसी थी। तो इन सभी माध्यमों से ही हम भारतीय इतिहास का पता लगाते हैं। अब हम नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए भारतीय इतिहास के अध्ययन के स्रोत में अभिलेख, स्मारक, भवन, ये पुरातात्विक स्रोत और साहित्यिक स्रोत के बारे में पढ़ेंगे। ये वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए इसलिए मैंने आज इस वीडियो को शॉर्ट किया है। आप लोग पहले इससे पढ़ के अच्छा सा नोट्स बनाइए, फिर मैं नेक्स्ट वीडियो कल ही लेके आऊँगा जिसमें सारे पुरातात्विक स्रोत का चर्चा करूँगा। तब तक आप लोग घर में रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खूब पढ़िए ताकि आपको नींद अच्छी आए। धन्यवाद। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी जरूर करें।